एक बार फिर आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड हेल्पफुल वीडियो जिसका नाम है how to send videos on WhatsApp in bulk. आज के वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप बल्क में वीडियो सेंड कर सकते हैं अपने थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर्स को एक साथ। जी हाँ, ये पॉसिबल है। एक ऑटोमेशन हम ऐसा सेट करेंगे गूगल शीट्स और WhatsApp के बीच में जिससे कि ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली होने लगेगी। एक एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए कि आपके घर में वेडिंग है और आपने कार्ड ना छपवाकर एक वीडियो क्रिएट किया है एज अ इनविटेशन और आप अपने सभी रिलेटिव्स, कस्टमर्स, क्लाइंट्स को वो वीडियो सेंड करना चाहते हैं। तो अब थाउजेंड्स लोगों को, थाउजेंड्स ऑफ पीपल्स को आप जो है अपनी वेडिंग में इनवाइट करना चाहते हैं, तो उन सभी को इतने बिजी जो है एनवायरनमेंट में आपको मैसेज सेंड करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाली है, क्योंकि पूरा दिन निकल जाएगा हज़ारों लोगों को उनके WhatsApp पे मैसेज शेयर करने में। तो वहां पे ये ऑटोमेशन काम आएगा। आपको सिर्फ जाना है, अपनी गूगल शीट्स में उन सभी की डिटेल्स को ऐड कर देना है, जैसे कि उनका नाम और उनका WhatsApp नंबर। बस, चाहे वो हजारों लोग क्या ना क्यों ना हो, उन सभी को ऑटोमेटिकली उनके WhatsApp पे एक वीडियो जो आप चाहते हैं वो वीडियो उनके WhatsApp पे शेयर हो जाएगा एक मैसेज के साथ, जैसा भी मैसेज आप चाहते हैं। पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। इस प्रोसेस में आपके इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस मेरे साथ आके आपको एक 10 से 12 मिनट के अंदर ये ऑटोमेशन सेट करना है और आपकी परेशानी खत्म। हम इस वीडियो, इस ऑटोमेशन को सेट करने में मैं बता दूं आपको एक सॉफ्टवेयर की हेल्प ले रहा हूं जिसका नाम है Pabbly Connect, क्योंकि ये दोनों डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशंस हैं और इन दोनों के बीच में कनेक्शन नहीं है। और Pabbly Connect का काम है कि अलग-अलग तरह के एप्लीकेशंस को आपस में जोड़ देता है। बेस्ट पार्ट ये है कि आपको इस ऑटोमेशन को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना ज़रूरी नहीं है। तो फिर देर किस बात की है, आइए मेरे साथ, मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस ऑटोमेशन को सेट करके अपना टाइम और मनी दोनों सेव कर सकते हैं। पूरी प्रोसेस बताने वाला हूं, कहां क्या करना है क्या नहीं, अभी अपनी स्क्रीन पर। सबसे पहले हमें अपने ब्राउजर में जाना है और टाइप करना है P A B B L Y Pabbly dot com. Okay, sign up free पे क्लिक करके अपना अकाउंट फ्री में बना लेना है। मैं अपना अकाउंट फ्री में बना चुका हूं, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। ओके, फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। ओके, जब डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा तो राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन आएगा क्रिएट वर्कफ्लो का, हमें उस पर क्लिक करना है और अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देना है। मैं नाम दे देता हूँ Google Sheets to WhatsApp. Okay, मैंने नाम दिया है गूगल शीट्स टू WhatsApp. आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो, एक्शन मींस डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे गूगल शीट्स के अंदर जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं, हमारे जितने भी कॉन्टैक्ट्स रिलेटिव्स हैं, उन सभी को उनके WhatsApp नंबर पे एक वीडियो जो है सेंड हो जाए। ठीक है, अभी मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लीजिए मेरे घर में वेडिंग है और मैंने एक वेडिंग के इनविटेशन के तौर पे एक वीडियो क्रिएट करवाया और मैं अपने सारे रिलेटिव्स को जो और कस्टमर्स को सेंड करना चाहता हूँ। ओके, सो मैंने एक गूगल शीट्स में, इस गूगल शीट्स के अंदर सभी कस्टमर्स का नाम लिख दिया और उनका फ़ोन नंबर लिख दिया। मैं चाहता हूँ ये जितने भी फ़ोन नंबर्स हैं, जितने भी WhatsApp नंबर हैं, इन सभी WhatsApp नंबर के ऊपर वो वीडियो जो है शेयर हो जाए। ये है वो वीडियो। ओके, ये वेडिंग वीडियो उन सभी के WhatsApp नंबर पे शेयर हो जाए। सो ऐसा मैं चाहता हूँ। सो ऐसा ऑटोमेशन सेट करने के लिए मुझे फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ करना होगा गूगल शीट्स को। सर्च किया, चूज़ कर लिया गूगल शीट्स को। देन ट्रिगर इवेंट में चूज़ करना होगा न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो को। Then Pabbly Connect ने दिया मुझे वेबहुक यूआरएल, जिसको मैं कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने गूगल शीट्स को Pabbly Connect से। ऐसा करने के लिए मुझे चलना होगा अपने गूगल शीट्स पे। तो ये है मेरा गूगल शीट्स जिसमें मेरे सारे कस्टमर्स की डिटेल्स हैं और फ्यूचर में मैं जिन भी कस्टमर्स की डिटेल्स इसमें और ऐड करूंगा तो उनको भी ऑटोमेटिकली जो है मैसेज सेंड हो जाएगा। ओके, सो यहाँ पे मेरे सामने डिटेल्स आप देख पा रहे हैं। अब मुझे क्या करना है, इस गूगल शीट्स को इंटीग्रेट करने के लिए मुझे क्लिक करना होगा एक्सटेंशंस पे, देन उसके बाद एडॉन्स पे, उसके बाद गेट एडॉन्स पे। तो Google workspace market place open हो जाएगा। यहाँ पे मुझे सर्च करना होगा Pabbly Connect वेबहुक्स को, सर्च करूंगा और अपने पीसी में इंस्टॉल्ड कर लूँगा। मेरे पीसी में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, दैट्स वाई मैं दोबारा नहीं कर सकता, आपके पीसी में नहीं होंगे, सो आप कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद अपनी गूगल शीट्स को रिफ्रेश करना मत भूलना। जब आप रिफ्रेश करोगे और दोबारा जाओगे, क्लिक करोगे एक्सटेंशंस पे, तो आप देख पाओगे कि एक नया ऑप्शन आने लगा है Pabbly Connect वेबहुक्स का। क्लिक करना है आपको और क्लिक करने के बाद आपको जो है इनिशियल सेटअप का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे इनिशियल सेटअप पे तो ये आपसे मांगेगा वेबहुक यूआरएल और trigger column. So webhook URL के अंदर जो Pabbly Connect ने आपको वेबहुक यूआरएल दिया था उसको आपको कॉपी करना है, आना है गूगल शीट्स में वापस और वेबहुक यूआरएल वाली फील्ड पे पेस्ट कर देना है। देन ट्रिगर कॉलम में बता देता हूँ आपको क्या होता है। स्प्रेडशीट के अंदर जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम होता है, जिस कॉलम में हमने लास्ट में डेटा एंटर किया होता है, उसी कॉलम को ट्रिगर कॉलम कहते हैं। सो, मेरी स्प्रेडशीट में मैंने लास्ट डेटा एंटर किया ए बी सी वाले कॉलम में। ओके, उसके बाद मैंने कोई डेटा एंटर नहीं किया है तो मेरा ट्रिगर कॉलम हुआ सी। ठीक है, देन मुझे क्लिक करना है सेंड टेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेंड टेस्ट पे क्लिक करूंगा तो फर्स्ट वाली जो रो है उसका डेटा Pabbly Connect के पास यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा। चलिए क्लिक करता हूँ सेंड टेस्ट पे।
सो, जैसा कि आप देख रहे हैं टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली बता रहा है, चल के चेक करते हैं। ओके, यस, यहाँ पे सक्सेसफुली डिटेल्स कैप्चर की हैं फर्स्ट रो की, Adam Smith, Adam email address, phone number, बाकी की details. Okay, so webhook URL perfectly work कर रही है। सबमिट पे क्लिक कर देना है हमें, है ना। सबमिट पे क्लिक कर दिया हमने, है ना। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पे तो एक ही पर्सन का डेटा आया है, लेकिन हमें तो मैसेज सबको सेंड करना है, तो मुझे सिर्फ एक पर्सन के साथ प्रोसेस करके दिखानी है, देन बाकी के बचे हुए पर्सन के साथ जिनके भी नंबर हैं उन सबके साथ सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली ये प्रोसेस कर लेगा। ओके, सो अभी जैसा कि आपने देखा होगा जब मैंने सेंड टेस्ट पे क्लिक किया तब जाके डेटा सेंड हुआ। तो मैं चाहता हूं कि मेरे इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत ही ना पड़े, इस गूगल शीट्स में जैसे ही मैं डेटा ऐड करूं तो ऑटोमेटिकली जो है गूगल शीट्स डेटा सेंड कर दे Pabbly Connect को। सो ऐसा करने के लिए मुझे एक्सटेंशंस पे क्लिक करके Pabbly Connect वेबहुक्स पे क्लिक करना होगा और ये जो ऑप्शन देख रहे हैं आप सेंड ऑन इवेंट का, इस पर क्लिक कर देना होगा। सो इस पर क्लिक करने से क्या होगा कि अब जब भी मैं इस गूगल शीट्स में आके कोई न्यू रो ऐड करूँगा तो ऑटोमेटिकली उसका डेटा जो है गूगल शीट सेंड कर देगा Pabbly Connect के पास, मुझे सेंड टेस्ट पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, सो अभी परफेक्टली हम कनेक्शन बना चुके हैं हमारे गूगल शीट्स और Pabbly Connect के बीच में। अब मैं चाहता हूं कि एडम स्मिथ को और जितने भी इस गूगल शीट्स में ऐड हैं लोग, जिनके भी नंबर्स हैं और जो भी फ्यूचर में ऐड होंगे, उन सभी को उनके WhatsApp पे ये वाला जो मेरा वीडियो है ये एक अच्छे से मैसेज के साथ शेयर हो जाए। सो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना होगा, नीचे आना होगा और अपनी सेकेंड एप्लीकेशन में चूज करना होगा WhatsApp बाय 360 डायलॉग को। ओके, WhatsApp बाय 360 डायलॉग एक एप्लीकेशन है जिसके पास WhatsApp की ऑफिशियल एपीआई का एक्सेस है, है ना। WhatsApp से हम डायरेक्टली मैसेज सेंड नहीं कर सकते, दैट्स वाई हम इसकी हेल्प ले रहे हैं। ये एक थर्ड सॉफ्टवेयर है, Pabbly Connect का खुद का कोई फीचर या टूल नहीं है, ये आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। आ, हमारे थ्रू अगर आप खरीदते हैं तो ये आपको एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिल जाएगा। बाय लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, देख लीजिएगा। ठीक है, एक्शन इवेंट पे क्लिक करूंगा और चूज करूंगा सेंड टेम्पलेट मैसेज को, क्योंकि एक टेम्पलेट मैसेज ही मैं शेयर करने वाला हूं। देन क्लिक करूंगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए मुझे एपीआई की और डोमेन। सो एपीआई की और डोमेन के लिए मुझे चलना होगा अपने 360 डायलॉग के अकाउंट पे। तो ये मेरा 360 डायलॉग का अकाउंट, जैसा कि आप देख रहे हैं डैशबोर्ड ओपन है। लेफ्ट हैंड साइड पे आऊँगा, क्लिक करूँगा WhatsApp अकाउंट्स पे। जैसे ही WhatsApp अकाउंट्स पे क्लिक करूँगा तो एक न्यू पेज आएगा और राइट हैंड साइड में नीचे आप देख पा रहे होंगे जनरेट एपीआई की का ऑप्शन है। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो एक एपीआई की जनरेट हो जाएगी, जिसको मुझे सिंपली कॉपी करना है और आके यहाँ पे एपीआई की वाले सेक्शन में पेस्ट कर देना है। देन एपीआई की के साथ साथ आपको एक डोमेन भी मिलेगा जिसको आपको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। मेरी डोमेन यही है तो इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। आपकी कोई अलग हो तो आप वो कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। देन जब आप क्लिक करेंगे सेव एंड सेंड पे तो ये जो कनेक्शन है आपके साथ 360 डायलॉग का वो सक्सेसफुली हो जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि इस एपीआई की को बार बार जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है, एक ही बार जनरेट कीजिएगा और उसी एपीआई की का यूज़ मल्टीपल एप्लीकेशंस में कीजिएगा। मैं भी एक बार जनरेट कर चुका हूँ, that's why select existing connection पे क्लिक करके पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूँगा।
ओके, सो जब मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो मेरा कनेक्शन जो है सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा 360 डायलॉग Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद फर्स्ट जो है हमारे पास फील्ड आई है वो आई है टेम्पलेट की, जो कि रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ बहुत सारे नाम आने लगते हैं। तो ये सारे नाम जो है मेरी टेम्पलेट्स के नाम हैं जो भी मैंने क्रिएट करी हैं अभी तक, है ना। चलिए आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। सबसे पहले तो अपनी टेम्पलेट से 360 डायलॉग पे चलूँगा और क्लिक करूँगा मैनेज टेम्पलेट्स के ऊपर। सो, जैसा कि आप देख रहे हैं आज तक जितनी भी मैंने टेम्पलेट्स क्रिएट करी थी उन सभी की सभी मेरे सामने है, है ना। आप भी आपकी खुद की टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं। ऐड टेम्पलेट पे क्लिक करके कुछ बेसिक सी डिटेल्स आपसे मांगेगा, इसमें ऐड कर दीजिएगा एंड यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग टेम्पलेट को सेट कर दीजिएगा। देन क्लिक करना होगा प्रीव्यू एंड सबमिट पे। देन ये टेम्पलेट अप्रूवल के लिए जाएगा फेसबुक के पास, जो कि पेरेंट कंपनी है। ओके, फेसबुक इसे तीस मिनट से लेके अड़तालीस घंटे के बीच में अप्रूवल दे देगा। देन आप भी आपकी खुद की बनाई टेम्पलेट का यूज़ कर सकते हैं। सो, आज मैं जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है वेड इनविटेशन। ओके, सो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वेड इनविटेशन नाम की टेम्पलेट है। आपको ओपन करके दिखा देता हूँ एक बार कि टेम्पलेट होती क्या है, किस तरह से दिखती है। सो सिंपल भाषा में बोलूँ तो एक तरीके का एक मैसेज होता है, है ना, जिसको आपने पहले से टाइप करके रखा होता है और जब भी आपको ज़रूरत पड़ रही होती है आप उस मैसेज को सिलेक्ट करके शेयर कर रहे होते हैं, ठीक है, है ना। तो इस तरीके का ये मैसेज है। ओके, सो जैसा कि आप देख रहे हैं टेम्पलेट हेलो करली ब्रैकेट्स में वन लिखा है, इसको मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा। Marriage means a new beautiful beginning, we would like to invite you to witness and be a part of our new beginning. Please join us on two three at four as we tie the knot in holy matrimony. Your presence will be valuable to us. Regards, bride and groom. Okay, so इस तरीके का ये मैसेज है, है ना। अब मैं आपको बताता हूँ ये करली ब्रैकेट्स में वन टू थ्री फोर क्या है। तो ये हैं वेरिएबल्स, ये मेरे अकॉर्डिंग हर मैसेज में चेंज होंगे, है ना। दैट्स वाई मैंने इनको वेरिएबल बनाया। हेलो के बाद जो है हमारे कस्टमर, रिलेटिव या जिनको भी हम शेयर कर रहे हैं मैसेज, उनका नाम आएगा, है ना। वो नाम सबका सेम होगा नहीं, ऑब्वियस सी बात है, हमेशा चेंज होगा हर मैसेज के अंदर। तो दैट्स वाई मैंने इसको वेरिएबल बनाया, है ना। हेलो के बाद जो भी नाम है, जैसे कि फर्स्ट एडम स्मिथ, हिना खान, शिवा, तो ये चेंज होता रहेगा। दैट्स वाई मैंने इसको जो है बनाया वेरिएबल। देन उसके बाद नीचे आ जाते हैं प्लीज़ ज्वाइन अस ऑन, यहाँ पे हमारा डेट आ जाएगा, टाइम आ जाएगा, एट वेन्यू आ जाएगा, है ना। तो ये भी चेंज होगा मेरे अकॉर्डिंग, हर मैसेज में मेरे आपके अकॉर्डिंग नहीं होगा, तो दैट्स वाई आप इसको वेरिएबल ना भी बनाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो ये आप समझ गए होंगे कि वेरिएबल आपके अकॉर्डिंग जो भी आपके वर्ड्स चेंज होने वाले हैं हर मैसेज में, आप उन्हें वेरिएबल बना दीजिएगा। तो इस नाम की टेम्पलेट में चल के सेलेक्ट कर लेता हूँ सबसे पहले Pabbly Connect के अंदर, जिसका नाम है वेड इन्विटेशन। आता हूँ Pabbly Connect पर, यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ वेड इन्विटेशन, ये रहा, है ना। सो इसको सेलेक्ट कर लिया है मैंने। नेम स्पेस को वैसा का वैसा रहने देंगे। लैंग्वेज कोड ई एन का मतलब इंग्लिश होता है। देन आ जाते हैं रेसिपिएंट मोबाइल नंबर पे।
सो, यहाँ पे हमें मोबाइल नंबर ऐड करना है जिसको भी हम मैसेज सेंड कर रहे हैं उसका। तो वो मोबाइल नंबर हमें कहाँ से मिलेगा? गूगल शीट्स में सबके मोबाइल नंबर है। सो गूगल शीट्स से मिला हुआ डेटा किसके पास है? Pabbly Connect के पास है। ये रहा, है ना। फर्स्ट वाला एडम स्मिथ का डेटा है। जैसा कि मैंने बताया आपको, एक एडम स्मिथ के साथ मुझे सिर्फ फर्स्ट वाले के साथ करके बताना है ये प्रोसेस, बाकी के साथ Pabbly Connect खुद कर लेगा, ठीक है। तो एडम स्मिथ का नंबर मुझे यहाँ पे ऐड करना है। सो ऐसा करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको कहते हैं हम मैपिंग। मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया गूगल शीट्स का, क्लिक किया गूगल शीट्स पे, सारा डेटा ओपन हो गया जो भी हमें गूगल शीट्स से मिला है, है ना। देन हमें क्या करना है, ये जो नंबर है, ये नंबर जो एडम स्मिथ का है वो नंबर हमें क्लिक करके यहाँ पे मैप कर देना है, सिंपल, है ना। मैप करना इंपॉर्टेंट है, है ना। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अभी जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे डेटा मैप किया है। अगली बार जब कोई दूसरा नंबर होगा, है ना, अभी ये मैंने नंबर मैप किया है, अभी जब सॉफ्टवेयर रन करेगा और दूसरे नंबर पे आएगा तो ये नंबर सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली यहाँ पे मैप कर देगा और ऐसे करके जितने भी नंबर है उन सभी को मैप करता जाएगा, क्योंकि मैंने अभी डेटा मैप किया है। दैट्स वाई मैप करना इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं डेटा मैप नहीं करूँगा तो ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली नहीं होगी। जैसा कि यहाँ दिया हुआ है कंट्री कोड होना ज़रूरी है, तो कंट्री कोड नाइन वन तो लगा है लेकिन प्लस नहीं है, तो मैं मैनुअली प्लस ऐड कर देता हूँ। मैनुअली मैंने प्लस इसलिए ऐड करा क्योंकि प्लस हर बार चेंज नहीं होगा, है ना, तो हर प्रोसेस में सेम रहेगा प्लस, है ना। दैट्स वाई मैंने प्लस को मैनुअली ऐड कर दिया। जो भी वर्ड्स आपके सेम रहने वाले हैं आप उन्हें मैनुअली लिख सकते हैं और जो चेंज होंगे आप उन्हें जो है मैप कर दीजिए, सिंपल, ठीक है। नीचे आ जाता हूँ header video URL. Okay, so यहाँ पे आपको वीडियो यूआरएल डालनी है और एग्जाम्पल में साफ साफ दिया है कि एम पी फोर ही होना चाहिए वीडियो आपकी, है ना, और उसके आगे एक्सटेंशन लगा होना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं ये जो यूआरएल देख रहे हैं आप मेरे वीडियो की, इस तरह की यूआरएल होनी चाहिए, है ना, और डॉट एम पी फोर होना ज़रूरी है आखिरी में, ठीक है। सो ये यूआरएल जो है मैं इसको कॉपी कर लूँगा। और एक इंपॉर्टेंट बात और, जो वीडियो है वो पब्लिकली एक्सेसिबल होनी चाहिए, ठीक है, है ना। दैट्स वाई आपको पब्लिकली एक्सेसिबल करनी पड़ेगी वीडियो को। और इसको कॉपी करेंगे यूआरएल को और आएंगे Pabbly Connect पे और हेडर वीडियो यूआरएल में पेस्ट कर देंगे, simple. Then body field one two three four, so ये सब क्या है, ये बॉडी फील्ड वन टू थ्री फोर ये वाले हैं, ओके। अगर मैं यहाँ पे दस वेरिएबल बनाता तो यहाँ पे दस बॉडी फील्ड आ जाती, ठीक है। तो इन सब में भी मुझे डेटा मैप करना होगा। बॉडी फील्ड वन के अंदर मुझे डेटा मैप करना है नाम किसका, जिनको भी मैं मैसेज सेंड कर रहा हूँ, तो उनका नाम मुझे कहाँ से मिलेगा, गूगल शीट्स पे क्लिक करूँगा, ये रहा नाम एडम स्मिथ, मैप कर दिया, सिंपल। बॉडी फील्ड टू के अंदर मुझे तारीख जो है यहाँ पे ऐड करनी है, ओके। सो तारीख भी चेंज नहीं होगी तो इसको भी आप मैनुअली लिख सकते हैं ना। मान लीजिए यही तारीख को है वेडिंग, ओके। सो मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ।
सिंपल, ठीक है, है ना। ये आप मैनुअली लिख सकते हैं क्योंकि ये चेंज नहीं होगी, जो वेडिंग की डेट है वो चेंज नहीं होगी, दैट्स वाई उसको मैनुअली आप लिख सकते हैं। टाइम, टाइम भी चेंज नहीं होगा, सो यहाँ पे मैंने टाइम डाल दिया सेवन पी एम, सिंपल, है ना। देन आ जाऊंगा नीचे आपका जो है गार्डन डाल दीजिए, जो भी वेन्यू है आपका, सो मैंने यहाँ पे वेन्यू डाल दिया, सिंपल, है ना। अब जैसे ही मैं क्लिक करूंगा सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो इस WhatsApp नंबर पे एक मैसेज जो है पहुंच जाएगा जिसके अंदर हमारा ये वाला वीडियो होगा और एक इस तरह का जो है मैसेज होगा, है ना। ऑटोमेटिकली एक मैसेज चला जाएगा, है ना। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो मैंने ये जो आपको दिखाने के लिए ये जो नंबर है इसका व्हाट्सएप वेब अपने पास ओपन करके रखा है। जो भी पुराने मैसेजेस हैं उनको मैं डिलीट कर देता हूँ। अभी आप जैसे कि देख रहे हैं एक भी मैसेज नहीं है, और मैं यहाँ आके जैसे ही क्लिक करूँगा नीचे save and send test request पे, तो एक मैसेज तुरंत आ जाएगा WhatsApp पे, है ना। चलिए ओपन करके दिखाता हूँ आपको। क्लिक कर दिया है मैंने save and send test request पे, और यहाँ पे आप जो है छः से सात सेकंड का जब वेट करेंगे तो एक आप मैसेज देख पाएंगे कि यहाँ पे आपके पास एक मैसेज आ जाएगा जिसके अंदर इस तरह का एक मैसेज होगा पूरा का पूरा, और आपका ये जो वीडियो है, है ना, जो भी जितना भी सत्रह अठारह सेकंड का जो भी आपका वीडियो है वो ऑटोमेटिकली उसके अंदर ऐड होगा, ठीक है। यहाँ पे रिस्पॉन्स आप देख पा रहे हैं हमें रिसीव हो गया है सक्सेसफुली। WhatsApp पे हम मैसेज का इंतज़ार करते हैं क्योंकि वीडियो है, आने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, पंद्रह बीस सेकंड भी लग सकते हैं, तो पैनिक मत होइएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, जैसे ही आएगा वैसे ही मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, सो दस से बारह सेकंड के अंदर जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे पास सामने मेरे मैसेज आ गया है। दस से बारह या पंद्रह सेकंड लगे हैं, इतने लगते ही हैं। ओके, सो उसमें पैनिक नहीं होना है हमें बिल्कुल भी, जैसा कि मैंने आपको बोला पहले भी। ओपन करके दिखा देता हूँ। सो यस, ये वही वीडियो है, ओपन करके देख लेते हैं हम, है ना। सेम टू सेम वही वीडियो है जो कि मैंने आपको दिखाया था, जो कि मैंने जिसकी लिंक डाली थी यहाँ पे, ये वही वीडियो है, है ना। और नीचे आ जाता हूँ मैसेज पे। Hello Adam Smith, marriage means a new beautiful beginning, we would like to invite you to witness and be a part of our new beginning. Uh, please join us on this date, this time at Akansha Marriage Garden as we tie the knot in holy matrimony. Your presence will be valuable to us. Regards, bride and groom. Okay, so यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हमारे सामने एक परफेक्टली एक मैसेज आ गया है, ये टेस्ट मैसेज हमारे सामने है। इसका मतलब ये है कि हमने हमारा ऑटोमेशन सेट कर दिया। जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और अब हमें थोड़ी सी एक छोटी सी प्रोसेस और करनी है। देन क्या होगा, ये इस गूगल शीट्स में जितने भी WhatsApp नंबर हैं इन सभी WhatsApp नंबर पे उनके नाम के साथ एक इस तरह का मैसेज जो है शेयर हो जाएगा जिसमें मेरा ये वीडियो भी होगा। और सिर्फ इन्हीं पे नहीं, जिनको भी मैं फ्यूचर में भी अगर ऐड करता हूं तो उनके पास भी इस तरीके का एक मैसेज जो है शेयर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मुझे एक छोटी सी सेटिंग और करनी है। क्या करना है, एक्सटेंशंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं Pabbly Connect वेबहुक्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ एक ऑप्शन है सेंड ऑल डेटा।
इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो इस गूगल शीट्स में अभी फ़िलहाल के अंदर जितने भी नंबर मौजूद हैं उन सभी नंबर पे एक WhatsApp message शेयर हो जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारे पास कई सारे नंबर्स हैं, इन सभी नंबर पे एक मैसेज जो है चला जाएगा। Eight two six nine three double six nine one three वगैरह वगैरह वाले यहाँ पे नंबर है। चलिए तो मैं क्लिक करता हूँ एक्सटेंशंस पे आके और Pabbly Connect वेबहुक्स पे, और यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ सेंड ऑल डेटा पे। सेंड ऑल डेटा पे जब मैंने क्लिक किया तो आ, मेरे पास जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे करीना कपूर के सामने एक नंबर है eight two six nine three double six nine one three, जिनका WhatsApp जो है वेब मैंने अपने पास ओपन करके रखा है, जिसको मैं अभी ओपन करके दिखाऊंगा आपको। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास हीना खान है ना, हीना खान, करीना नहीं शायद हीना ही है वो, है ना, करीना कपूर और हीना खान का नंबर, यस जैसा कि आप देख रहे हैं हीना खान का भी वही नंबर है, same to same. Okay, so यहाँ पे उनके नंबर पे एक मैसेज आ गया है क्योंकि मैंने सेम नंबर जो है वहाँ पे डाला था, hello Hina Khan, marriage means a beautiful वगैरह वगैरह, बाकी की सारी नीचे डिटेल्स। ओके, सो इस तरह से और भी इसमें जितने भी नंबर हैं इन सबको भी मैसेज शेयर हो गया होगा। ओके, सो हम हमारा इंटीग्रेशन डन कर चुके हैं, हमारा ऑटोमेशन सेट हो गया है, हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है गूगल शीट्स को WhatsApp से। अब जब भी हमारे इस गूगल शीट्स में हम कोई न्यू रो ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसको इस तरीके का एक मैसेज जो है शेयर हो जाएगा जिसके अंदर वीडियो भी होगी। ओके, है ना, चाहे आप एक बार में कर दें, है ना, इसके अंदर हज़ारों कॉन्टैक्ट आप ऐड कर लें जिनके नंबर हो WhatsApp, और आप जाइए सीधा एक्सटेंशन पे Pabbly Connect वेबहुक्स पर और सिंपली क्लिक कर दीजिए सेंड ऑल डेटा पे, तो उन सभी को एक बार में बल्क में इस तरीके का एक मैसेज शेयर हो जाएगा जिसके अंदर उनका नाम होगा और यहाँ पे आपकी जो भी डेट होगी वो होगी, आपका टाइम होगा, आपका वेन्यू होगा और जो आपकी वीडियो है वो होगी। ओके, है ना, ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और मेरा बनाया है सेम वर्कफ्लो आप भी यूज कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.